प्रत्यसगर के बालो सिल्मी ग्राम पंच्छाएत, माखुद परवाजवीक्स ने सम्मेलन्य का ऊचुन क्याकिया सम्मेलन्य चात्रशात्रां ने रगड़न कारिक्रिम की प्रस्तोती दी कारिक्रिम का शुभारं कुबर सिंग मिश्वाद निकिया अस दौरान महाविध्याले प्राचवारी ने संस्था के ख्रिया कलापों और गतिविध्यों के सम्मिद भी चौनकारी थी उन्होंने कहा कि कारिक्रम का उद्देश ये बच्चों में शिक्ष्वा के साथ सांस्कृतिक गतिविध्यों का विकास करना है जायक ने अपने संबोधन में चात्रों से कहा कि वर्तमान योग टेक्नॉलजी का है वक्त आगे चुर रहा है और वक्त के साथ हमें भी चलने की आवश्यक्ता है टेक्नॉलजी का उपयोग जहां समाज में जागरुकता के लिए होना चाहिए शिक्षा का उपयोग जीवन और समाज को सुधाने के लिए किया जाना चाहिए जोरान चात्र चात्राओं ने हिंदी चत्तसगर गीतों पर पारंपरिक वेश भूशा के साथ एकल यूगल सहयोग तरवत्य किया भाष्ण के माध्यम से देश की ज्वलंत मुद्दा विरोजगारी को सामने लाया गया योचुनिक को सपल बनाने में चात्र चात्राओं का सहयोग ते रहा सास्की नविन महागदाला महुद का यह वासी कोसर का कारकम जिसमें बच्चे अपनी सांस्कुतिक प्रस्टिती दे रहे हैं जिसमें पूरे तरीके से तमाम सिक्षग्ण उनको को साहित करने के यहां पर लगे हुए हैं और बच्चों की प्रस्टिती मने यहां पर देखा ह करकर से सांस्कितिक प्रस्टि महरा भ्रान रिप्षदेर हैं चाहिए उनके लिए जीवन में बहुत बड़ा उतार चलाय का सम्मेर रहता है शात्य जीवन हमारे जो च्छतिती गड़ अंचल के जो छात्र हैं हुमें संस्क्रितिक कला के भी प्रतिवा होतें जोला प्रदर् के माध्यम से अपन प्रतिभाला मिखारे के एक उसर मिलते हैं और मिश्ची तुरूप से हम जो बाहर में देखते हम और पोई गयर नहीं हमारी ही यही चात्र है जो सालह परिवार के बच्चा है उपन लगन में महिनत से आगे बढ़ते और आगे बढ़े के एक अस्वर मिल अच्छी होती है यहां पर अपना भवन नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि जहां पर बड़ी इंस्टिट और बड़े लोग उनके उनके आधार पर उनके बीच में जो पढ़ाई होती है उनकी अपेक्चा यहां मुझे बहुत अच्छा लगा है